नमस्कार दोस्तों, Investra Guru में आपका स्वागत है। आज हम ऐसे तीन शेयरों के बारे में देखेंगे जो काफ़ी कमाल के रिटर्न दिए हैं और आगे बहुत अच्छे रिटर्न दे सकते हैं, जिनका मार्केट कैप भी बहुत छोटा है और ये एक MICROCAP COMPANY कह सकते हैं कि भाई ये बहुत छोटी कंपनी है और अगर ये बड़ी तो आपको माला माल भी कर सकती है आगे फ्यूचर में। तो हमारी पहली कंपनी आती है एडवेट इंफ्राटेक लिमिटेड। इसका रिटर्न देखेंगे हम छः महीने में 317 परसेंट दे चुकी है, एक साल में देखेंगे तो छः सौ अट्ठावन परसेंट के रिटर्न और पाँच साल में देखेंगे तो नौ परसेंट, नौ सौ परसेंट के रिटर्न है और पूरा फुल टाइम मतलब पाँच पाँच साल का ही आ, ये डेटा दिखा रहा है क्योंकि ये अभी जस्ट लिस्टेड हुई है। तो पाँच साल में 900 परसेंट के रिटर्न दे रहे हैं तो काफ़ी अच्छे रिटर्न दे चुके हैं। और इनका हम, हम इनके बिज़नेस और इनके फाइनेंशियल पे देखते हैं। इनका बिज़नेस है एल्यूमिनियम क्लैड स्टील वायर वगैरह बनाने का। ये एक इंफ्रा इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी से रिलेटेड काम करती है, जिसमें एल्यूमिनियम के वायर्स आते हैं, देन इमरजेंसी रिस्टोरेज सिस्टम जो हम घर में या फिर खेतों या फिर यहाँ बनाते हैं, स्प्रिंगिंग टूल्स, फिर then line project, procurement solution और टंकी प्रोजेक्ट। तो एक आ, मतलब ये सब चीज़ों में ये काम करती है इंफ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड से कंपनी। इंफ्रास्ट्रक्चर तो आपको पता ही होगा कि लाइफ टाइम चलने वाला चीज़ है कि मतलब लोग धीरे डेवलप होगी दुनिया के साथ, दुनिया जैसे जैसे डेवलप होएगी वैसे वैसे ये चीज़ें कंटिन्यू चलते रहेगी। आज बना लिया तो अगले दिन आ, कुछ सालों बाद तो बिल्डिंग वो टूटना ही है, फिर से वायर और ये सब की ज़रूरत तो पड़ेगी। हम इसके फाइनेंशियल देख लेते हैं एडवेट इंफ्रास्ट्रक्चर के। आ, तो फाइनेंशियल में मार्केट कैप में देखोगे तो आप मार्केट कैप मात्र दो सौ सत्तावन करोड़ का मार्केट कैप है और इसका करंट प्राइस 504 का है। जिस और इसका हाई और लो की बात करें तो ये अपने हाई की तरफ है 510, 510 और इसका लो तो सिक्सटी सेवन रुपीज़ तक का बना था, तो यह एक अपने हाई की तरफ है। और फिर इसका डिविडेंड यील्ड भी, डिविडेंड भी देती है ज़ीरो पॉइंट टू परसेंट, तो ये एक डिविडेंड वाली भी कंपनी है। ये सेल्स की ओर बढ़ते हैं, देखते हैं इनकी सेल्स कैसे थे। तो 2018 में मात्र तिरालीस करोड़ का इनका सेल्स था और मार्च 2022 में अभी बहत्तर करोड़ के सेल्स हो गए। तो सेल्स में एक अच्छी जंप दिखाई दे रही है 2018 में तिरालीस से बहत्तर। और नेट प्रॉफिट और ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी देख लेते हैं। ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो 2018 में सात करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट था, जो अभी नौ नाइन पॉइंट सिक्स फाइव करोड़ के पास है। तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी एक जंप दिखाई दे रही है। और नेट प्रॉफिट की बात करें तो 2018 में नेट प्रॉफिट था छः करोड़ और अभी ये 2020 में थोड़ा सा डाउन हुआ, फिर अभी 2022 में सात करोड़ है, तो माइनर सी जंप दिखाई दे रही है। तो आ, मतलब ऑपरेटिंग प्रॉफिट तो कंटिन्यू बढ़े बट नेट प्रॉफिट में थोड़ी से डाउन साइड दिखाई दे रही है। और फिर अभी 2017 में देखा जाए तो लास्ट ईयर के कंपेयर में ग्रोथ हुई है। अप डाउन तो लगे रहेगा हर हर ईयर का रिज़ल्ट सेम नहीं आता है जब तक कि ये कंपनी अभी अगर ये कंपनी स्टार्टिंग है, ग्रो कर रही है, आप देख सकते हैं कि लास्ट पाँच ईयर का ही इसका डेटा था, तो ये कंपनी एक अपने ग्रोइंग फेज़ में है, तो थोड़े से अप डाउन रहेंगे, बट अगर ये कंपनी चली तो काफ़ी अच्छे रिटर्न दे सकते हैं। Because आप देख सकते हो कोई भी कंपनी एक small cap micro cap company होती है, वो धीरे धीरे अपने बिजनेस को स्टेबल करते करते और ग्रो करते करते वो काफ़ी लार्ज कैप कंपनी बन जाती है और अच्छे मतलब रिटर्न्स भी देते हैं मंथली बैगर स्टॉक यही छोटे ही माइक्रो कैप ही स्टॉक रहते हैं। और बोरिंग्स देख लेते हैं, 2019 में 15 करोड़ का इनका रिजर्व था, अभी 36 करोड़ का रिजर्व है, तो रिजर्व तो काफ़ी शानदार इनके ग्रो हुए हैं। और हम बोरोइंग्स की बात करें तो बोरोइंग्स इनके काफ़ी मतलब कह सकते हैं कि बहुत अच्छी तरह से डाउन हुए हैं। तो बोरोइंग्स एक अच्छी बात है, घटना 92, फिर 2 करोड़, फिर 0, फिर 6 करोड़। प्रमोटर्स होल्डिंग की बात करें तो दोस्तों प्रमोटर्स होल्डिंग तिहत्तर परसेंट की हिस्सेदारी है और पब्लिक की बात करें तो पब्लिक इसमें 26 परसेंट है। अभी हम दूसरे अपने शेयर की ओर जाते हैं। शेयर का नाम है कैप्टन पॉलीप्लास्ट शेयर लिमिटेड। ये एक कंपनी का रिटर्न हम देखेंगे, छः महीने में डाउन साइड दिखाई दे रही है। एक साल की बात करें तो एक साल में भी डाउन साइड चालीस परसेंट का दिखाई दे रहा है और पाँच साल की बात करें तो बावन परसेंट का डाउन साइड दिखा रहा है और ऑल टाइम का बात करें तो 218 परसेंट का अभी भी गेन दिखाई दे रहा है। 2014 में ये कंपनी आई हुई थी, मात्र सोलह रुपये की कंपनी है ये कैप्टन पॉलीप्लास्ट। अभी बीएसई में ही लिस्ट है ये कंपनी। तो हम इसके अभी बाकी पैरामीटर्स भी देखते हैं। ये कंपनी देखो आप लास्ट 2014 से 2021 में इसने 700 परसेंट के रिटर्न दे चुके हैं। अभी डाउन साइड चल रहा है। तो हम इसके बाकी पैरामीटर्स भी देखते हैं कि ये कंपनी कैसी है। कंपनी का वेबसाइट देख लेते हैं। कैप्टन ड्रिप ये एक एग्रीकल्चर रिलेटेड कंपनी है, इरिगेशन प्रोजेक्ट और ये सब इक्विपमेंट बनाती है एग्रीकल्चर से जो भी रिलेटेड है। जर्मन इजराइल टेक्नोलॉजी यूज़ करती है अपने प्रोडक्ट को बनाती है और टू इनका जो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है वो राजकोट और करनौल में है। तो इसका डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो 16 स्टेट में इनका डिस्ट्रीब्यूशन है इंडिया के और मोर देन 750 डीलर्स है इनके कैप्टन के। तो एक अच्छी बात है कि मतलब काफ़ी अच्छे इनके बिजनेस डाइवर्ट है। और बाकी पैरामीटर्स भी देख लेते हैं। कंपनी का मात्र 83 करोड़ की कंपनी है। करंट प्राइस इसका दो सौ रुपये का है। लो इसका चौंतीस था और हाई इसका 200 है। तो ये एक अपना हाई बना रहा है और हाई की तरफ ही है ये शेयर। और डिविडेंड की बात करें तो डिविडेंड ज़ीरो है, तो डिविडेंड कंपनी नहीं देती है। और हम इनके सेल्स की बात करें तो इनका सेल्स 2020 में देखें तो 45 करोड़ था और अभी के टाइम 2022 में देखेंगे तो कुछ तिरासी करोड़ के आसपास इनका सेल्स हुआ है। तो काफ़ी अच्छे डबल की ग्रोथ मात्र तीन सालों में दिखाई दे रही है। यहाँ 45 से डायरेक्ट तिरासी करोड़, तो काफ़ी अच्छी सेल्स ग्रोथ दिखाई दे रही है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो दो करोड़ से अभी दो करोड़ छिहत्तर छिहत्तर ही है। तो इसमें ऑपरेटिंग प्रॉफिट में तो एक जंप नहीं दिखाई दे रही है। और नेट प्रॉफिट की बात करें तो अड़तीस लाख था नेट प्रॉफिट दो हज़ार दो हज़ार बीस में और अभी दो हज़ार बाईस में पाँच करोड़ का नेट प्रॉफिट आया है इनका। तो काफ़ी अच्छी शानदार ग्रोथ रही है पाँच करोड़ के डायरेक्ट इनकी जंप दिखाई दे रही है नेट प्रॉफिट में। तो काफ़ी अच्छी बात है कंपनी ने मतलब अदर इनकम और इससे भी काफ़ी अच्छे अदर इनकम ही मोस्टली हम कह सकते हैं कि इसमें अदर इनकम का ही ज़्यादा हाथ है पाँच करोड़ पाँच करोड़ इकतीस इनका अदर इनकम का इनकम है तो इसलिए नेट प्रॉफिट डायरेक्ट जंप दिखाई दे रही है। कंपनी में अगर पोटेंशियल रहेगा तो ये कंपनी काफ़ी अच्छी जा सकती है। इनके बोरोइंग्स की बात करें तो रिजर्व्स इनका तीन करोड़ से दो हज़ार अठारह में तीन करोड़ था, फिर चार करोड़ हुआ, अभी पाँच करोड़ के आसपास है। और बोरोइंग्स की बात करें तो बोरोइंग्स देखिए दोस्तों, बोरोइंग्स कर्जा कर्जा घटना चाहिए और रिजर्व्स बढ़ना चाहिए। तो ये कंपनी का ऐसी दिखाई दे रही है। इनके बोरोइंग्स हम देख सकते हैं कि नौ परसेंट थे, फिर पाँच परसेंट हुए, फिर तीन परसेंट हुए, फिर चार परसेंट है। तो काफ़ी मतलब बोरोइंग्स में हम देख सकते हैं कि ये कंटिन्यूसली घटा रही है और रिजर्व्स बढ़ा रही है। तो काफ़ी अच्छी बात है इस कंपनी के लिए। और हम शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की बात करें तो इसमें प्रमोटर्स और पब्लिक की ही हिस्सेदारी है। पचहत्तर परसेंट के आसपास प्रमोटर्स की हिस्सेदारी और पब्लिक की हिस्सेदारी पच्चीस परसेंट के आसपास है। तो ये कंपनी काफ़ी अच्छी मतलब सेल्स ग्रोथ और नेट प्रॉफिट भी अच्छी कमा रही है। तो काफ़ी अच्छी बात है इस कंपनी में पोटेंशियल है कि वो आगे जा सकती है। हमारा नेक्स्ट शेयर है Akshita cotton limited. Akshita cotton limited की बात करें तो पाँच पाँच दिन की बात करें तो तीन परसेंट के रिटर्न, एक महीने की बात करें तो तेईस परसेंट के रिटर्न है और एक छः महीने की बात करें तो अस्सी परसेंट के रिटर्न दिखाई दे रहे हैं और एक साल की बात करें तो अस्सी परसेंट एक साल में भी दिखाई दे रहा है और पाँच सालों की बात करें तो ये कंपनी ये कंपनी जून में आई है, जस्ट तीन महीने पहले आई है और इसका मैक्स देखेंगे तो अड़सठ परसेंट का रिटर्न दे रही है अभी तक के। तो ये एक फैब्रिक की कंपनी है, कॉटन कपड़े वगैरह रिलेटेड काम करती है। तो आ, ये भी इनका कपड़े का बिजनेस है तो काफ़ी अच्छी बात है कि सब लोग हर, हर पर्सन कप, कपड़ा यूज़ करता है, रोज़ पहनता है कपड़ा। तो ये बिज़नेस इनका कंटिन्यू चलने वाला बिज़नेस है। तो हम इसके बाकी पैरामीटर्स भी देख लेते हैं कि इनके नेट प्रॉफिट और बाकी चीज़ें कैसी रहती है। ये manufacturing cottons and finish cottons, bales cottons and sheets बनाती है। तो इनके मार्केट कैप की बात करें तो छः सौ छत्तीस करोड़ का इनका मार्केट कैप है। ये एक स्मॉल MICROCAP COMPANY कह सकते हैं, हज़ार करोड़ के नीचे ही है ये। तो ये एक बहुत सी छोटी कंपनी है, तो इनके ग्रोथ के पोटेंशियल काफ़ी अच्छे हैं। और करंट प्राइस की बात करें तो 325 करोड़ का इसका करंट प्राइस है। और इनके हाई और लो की बात करें तो तीन सौ उनचालीस, मतलब ये अपने हाई की तरफ ही है। अभी डिविडेंड इस कंपनी में ज़ीरो मिलता है, डिविडेंड इस कंपनी में नहीं मिलता है। एक, एक, ये एक साल में मात्र पैंतीस के रुपए के आसपास थी और अभी 300 के ऊपर भी ये तीन सौ उनतीस के ऊपर भी ये प्राइस जा चुका है। तो काफ़ी ग्रोथ वाली कंपनी ये दिखाई दे रही है कि इनके बैलेंस शीट की हम बात करें तो बैलेंस शीट में पोटेंशियल होगा तभी इतनी अच्छी ग्रोथ दिखाई दे रही है इसमें। सेल्स की बात करें तो 2019 में मात्र दो दो सौ तेरह करोड़ का था, फिर और 2022 में बोले तो 823 करोड़, तो काफ़ी अच्छी सेल्स ग्रोथ दिखाई दे रही है। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो तीन करोड़ से पंद्रह करोड़ पहुंच चुका है, तो फाइव टाइम्स ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी बढ़ा है। तो बहुत अच्छी बात है इस कंपनी के लिए, काफ़ी अच्छी कंपनी ग्रोथ दिखाई दे रही है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो दोस्तों 2018 में ज़ीरो था, ये बढ़कर 2022 में 15 करोड़ आ चुका है। तो काफ़ी अच्छी शानदार ग्रोथ दिखाई दे रही है, ज़ीरो ज़ीरो फिर चार फिर पंद्रह, तो नेट प्रॉफिट में भी बहुत अच्छी जंप दिखाई दे रही है। ये कंपनी अगर चल गई, ये जितने भी मैंने कंपनी बताई है दोस्तों, ये कंपनी अगर चलती है, और ये कंपनी अभी बहुत छोटी कंपनी है, इनका मार्केट कैप सब मार्केट कैप सब कंपनी का मैंने बताया है वो एक माइक्रो कैप है, हज़ार करोड़ के नीचे ही ये कंपनी है। तो इस वजह से इनके ग्रोथ की पोटेंशियल ग्रोथ के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। अगर ये तीनों कंपनी मैंने बताई है अगर ये चल जाते हैं तो बहुत अच्छा खासा आपको मल्टी बैगर रिटर्न दे सकता है ये कंपनी। तो इस कंपनी के रिज़ल्ट भी हमें ट्रैक करते रहना है। अगर हमने इन्वेस्टमेंट किया है तो इसे हमें हर छः महीने तीन महीने में इसका परफॉर्मेंस कैसा आ रहा है, इसके रिज़ल्ट कैसे आ रहे हैं, उसे भी ट्रैक करते रहना है, इसके रिटर्न्स कैसे आ रहे हैं, फिर then इसके अब न्यूज़ में कुछ है कि नहीं है। कब हमें ऐसे तीन महीने छः महीने में एक एक बार ट्रैक करते रहना अपने जितने भी शेयर हमने लिए हुए हैं। तो धन्यवाद दोस्तों, अभी के लिए इतना ही। मैंने ये तीन शेयर बताया, आपको कैसा लगा ये शेयर? अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।